Hello friends, welcome to ixamBee. I am Sushil Ragde, ex manager Reserve Bank of India. और अभी एक Notification आया है एक अच्छे ऑर्गेनाइजेशन का। अभी अभी मुझे एक, अ, मतलब ऑफिसर ने भेजा है, मैं आपको वो पढ़ के बताता हूँ। Sir, a great organization to work specially for those who want to prepare for regulatory bodies. One can get time to prepare in the office as well. I generally get 2 to 3 hours for study in office, although it may vary a little from office to office. तो ये देख के मुझे लगा कि चलो आपको बताते हैं। और, और एक ऐसा ऑर्गेनाइजेशन है, मैं जैसे यहाँ पे एक टाइटल है कि यार one of the best organization है, तो वैसे मैं एक दूसरा भी वीडियो बनाऊंगा। अदरवाइज आप लोग कहते हैं कि सर आप जो Notification आते हैं उसके बारे में अच्छा बोलते हैं, वो ऑर्गेनाइजेशन होगा कि भाई ये one of the worst organization to work for होगा। और यहाँ पे अगर आप इंग्लिश देखेंगे तो यहाँ पे one of the best Public Sector Organization S होना चाहिए। और यहाँ पर 200 Officers हैं, risk management, finance and investment, automobile engineering, chemical engineering, mechatronics engineering, data analytics and legal. अब ये देख के आपको अगर अंदाज़ा आ गया है तो आप लिख सकते हैं कमेंट सेक्शन में। तो चलो यहाँ पे वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो ये देखो, ये है वो Notification, डिटेल Notification भी आ गया है और शॉर्ट Notification भी आ गया है। रिस्क मैनेजमेंट में 10 है, फाइनेंस एंड इन्वेस्टमेंट है, ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग है, केमिकल एंड मेकेट्रॉनिक्स है, डेटा एनालिटिक्स है। आपको पता है मैं बहुत 2-4 साल से बोल रहा हूँ कि डेटा एनालिटिक्स में कुछ ना कुछ करो, यहाँ पर बहुत कम कॉम्पिटिशन है। मुझे नहीं लगता 1000 से भी ज़्यादा लोगों के पास इसका कुछ डिग्री होगा जो गवर्नमेंट जॉब का एस्पायर कर रहे हैं। और उसके बाद लीगल है और जर्नलिस्ट में भी 100 की वैकेंसी है, ठीक है, जर्नलिस्ट कैडर में भी 100 वैकेंसी है और जर्नलिस्ट में 100 है एंड स्पेशलिस्ट में 100 है। तो यहाँ पे देखिए क्या क्या चाहिए। यहाँ पे आप रिस्क मैनेजमेंट में ये सारा आप पढ़ सकते हैं। जर्नलिस्ट के लिए तो नॉर्मल आपको पता है कि एनी ग्रेजुएट चलेगा। यहाँ पर 60% मार्क्स चाहिए ग्रेजुएशन में, ठीक है। इसके वजह से भी बहुत सारे कैंडिडेट्स ऐसे हैं कि जिनकी अच्छी अच्छी अपॉर्चुनिटी जा रही है। और बाकी यहाँ पे रिस्क मैनेजमेंट में क्या चाहिए, और यहाँ पे जो लिखा है ना वही चाहिए, जो लिखा है वही चाहिए। अदरवाइज लोग पूछते कि अगर वहाँ पे मैकेनिकल लिखा तो लोग पूछते हैं सर सिविल चलेगा क्या। तो इतना तो भी आपको यार वो अंडरस्टैंडिंग होना चाहिए कि यहाँ पे जो लिखा है ना और इक्विवेलेंट है तो मतलब सिविल का इक्विवेलेंट केमिकल नहीं हो सकता, ठीक है। तो उतना भी एक आइडिया यहाँ पे आना चाहिए। उसके बाद कब से, कल से यहाँ पर चालू होगा एप्लीकेशन फॉर्म आप भर सकते हैं। उसके बाद स्पेशलिस्ट का क्या एग्जाम पैटर्न है, उसके बाद जर्नलिस्ट का क्या एग्जाम पैटर्न है, उसके बाद आप डिस्क्रिप्टिव टेस्ट देख सकते हैं किस तरीके से। उसके बाद यहाँ पर बॉन्ड भी है, सैलरी काफ़ी अच्छी है 88,000, लेकिन बॉन्ड जो है वो बॉन्ड बहुत ही ज़्यादा बड़ा है। अगर एक साल का पूरा पैसा देना है और ये जो पैसा है ये 8-10 लाख के आसपास हो सकता है। तो अगर आपको, और ये अच्छा सेक्टर है। और एक बात बताइए, मान लीजिए सपोज मैं आपको एक हाइपोथेटिकल क्वेश्चन पूछता हूँ, अगर आप यहाँ पे है और अगर आपका RBI में सिलेक्शन होता है तो क्या आप यहाँ पे 10 लाख भर के RBI में जाओगे क्या नहीं जाओगे? ये हर एक का अपना अपना चॉइस है, मैं आपको नहीं बता सकता आपको क्या करना है, या आप भी दूसरे को नहीं बता सकते। आप हम क्या कर सकते हैं, अगर मैं यहाँ पे होता तो मैं RBI में चला जाता, क्योंकि मुझे पता है RBI की सैलरी थर्टी लैक्स के ऊपर है, यहाँ पे मान लीजिए दस बारह पंद्रह लाख है, तो आज छः महीने की सैलरी के इक्विवेलेंट होगा। लेकिन वो मैं लॉन्ग टर्म सोचूंगा कि यार मुझे तीस साल पैंतीस साल जॉब करने का मौका मिलेगा। तो आप क्या करोगे बताइए, अगर आप यहाँ पे रहते हैं उसके बाद आपका सिलेक्शन हो जाएगा RBI में, तो आप ये बॉन्ड भरने को तैयार है नहीं है, इसके बारे में आप बता सकते हैं। और इसके बारे में या कोई भी दूसरे ऑर्गेनाइजेशन के बारे में आपको कोई भी इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Thanks for watching this video and all the best for your studies and upcoming examinations.